हेलो दोस्तों, मैं हूँ दीपिका, जयस फैमिली किचन में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं उन लोगों के लिए रेसिपी लेकर आई हूँ जो लोग लहसुन प्याज खाना पसंद नहीं करते हैं। तो आज हम बनाएँगे बिना लहसुन और प्याज के aloo gobhi matar ki sabji. तो देखिए, मैंने इधर गोभी ली हुई है, तो मैंने अच्छी तरह से धो करके काट कर काट लिया है और मैंने इन्हें बड़े बड़े टुकड़ों में काटा हुआ है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो उसके लिए मैंने इधर ली है एक कढ़ाई, उसमें हम ऑयल डाल देंगे। यहाँ मैंने सरसों का तेल लिया हुआ है, आप कोई सा भी ऑयल यूज कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारा तेल गर्म हो चुका है। तो हमने जो गोभी काट करके ली है तो हम उसे फ्राई कर लेंगे। तो दोस्तों, हमें चलाते हुए इसे फ्राई करना है ताकि जो हमारी गोभी है वो जले नहीं। तो गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसे अच्छी तरह से भून लेंगे गोभी को, और भुन जाएगी तो हम उसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। तो हम इसे भून लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, बीच में चलाते हुए हमें भूनना है ताकि जो हमारी गोभी है वो जले नहीं। अगर ये जल जाएगी तो हमारी सब्जी का स्वाद जो है ख़राब हो जाएगा। तो हमें इसे चलाते हुए भूनना है। तो ये देखिए हमारी जो गोभी है वो गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। तो देखिए अब हम इसे निकाल लेते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको तेल कम लग रहा हो तो आप थोड़ा सा तेल और डाल सकते हैं। तो इधर पे मैंने ले लिया है जीरा, थोड़ा सा जीरा डाल देंगे और लिए हैं मैंने दो छोटे दालचीनी के टुकड़े और दो तीन तेज पत्ते, इन्हें भी डाल देते हैं और इन्हें भुनने देते हैं। और हमने इधर लिए हैं दो तीन आलू मीडियम साइज़ के, जिन्हें हमने बड़े टुकड़ों में काट कर लिया है। तो उन्हें हम आ, फ्राई कर लेंगे अच्छे तरह से। धीमी गैस पर हम इसे पका लेंगे। तो दोस्तों, जब तक हमारे आलू पक रहे हैं तो हम देख लेते हैं। इधर हमने दो टमाटर लिए हुए हैं, एक मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा, जिसे हमें प्यूरी बनाना है। तो देखिए उसके साथ में मैंने इधर डाल दिया है दो छोटा चम्मच धनिया पाउडर और डाल दिया इधर आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। और लिया है इधर मैंने काश्मीरी लाल मिर्च, आप तीखे के अनुसार मिर्च कम ज़्यादा कर सकते हैं। और थोड़ा सा जीरा।
इन सभी का पेस्ट बना करके तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए हमारे जो आलू है फिफ्टी परसेंट पक चुके हैं। देखिए, और जो थोड़ा कच्चे हैं आलू, वो हम जब टमाटर की प्यूरी पकाएँगे, तब ये हमारे जो आलू हैं वो पक जाएँगे। तो जो हमने टमाटर की प्यूरी बना करके रखी हुई है, हम उसे इसमें डाल देते हैं। और हमने जो मटर लिए हुए हैं, उन्हें भी डाल देते हैं। अच्छी तरह से हम इसे पका लेंगे ढक करके, जब तक ये जो मसाले हैं वो ऑयल ना छोड़ दें तो हम इसे पका लेते हैं। ये देखिए हमारे मसालों ने ऑयल छोड़ दिया है। तब हम इसमें जो हमने गोभी ली हुई है, फ्राई की थी, हम वो डाल देते हैं। और डाल देंगे हम इधर पे अपने स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। और दोस्तों हम इधर पर थोड़ा सा पानी डाल देंगे। बस एक बड़ा चम्मच पानी डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे और अच्छी तरह से मिक्स करके हम इसे जब तक ये सब्ज़ियाँ जो हैं हमारी ऑयल ना छोड़ दे, तब तक हम इसे पका लेंगे। तो दोस्तों आप चाहे तो इसे इसी तरह से लटपट सब्ज़ी बना सकते हैं या फिर आप और इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हमारी सब्जियों ने ऑयल छोड़ दिया है और हमारी जो सब्ज़ी है वो बन करके तैयार है। तो हमने उसमें डाल दिया है हरा धनिया और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और हम एक प्लेट में इसे सर्व कर लेंगे। तो सर्व कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, हमारी कितनी अच्छी सब्ज़ी बन करके तैयार है, वो भी बिना लहसुन और प्याज के। तो दोस्तों देखिए कितनी अच्छी सब्ज़ी बन कर के तैयार है। तो दोस्तों अगर आप भी इस तरह से सब्ज़ी बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये रेसिपी मेरी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ दोस्तों, आप सब्ज़ी बना करके इसका अनुभव जो है मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।